हाय फ्रेंड्स, आज एक यस नए Goddess को इंट्रोड्यूस कर रही हूँ इस वीडियो में, और वो Goddess हैं goddess diana. ये भी एक ग्रीक Goddess हैं, जैसे कि Goddess Hekate थे, Goddess एप्रोडाइट है, या फिर जितने भी और अलग Goddess नेक्स्ट से इंट्रोड्यूस कराया है, ये सारे Goddess ने आप लोगों को आपकी लाइफ में manifestation करने में या विशेस मैनिफेस्ट करने में या साथ में किसी भी प्रॉब्लम से इंस्टेंट निकलने में हेल्प की है। अनगिनत सक्सेस स्टोरीज़ हैं जो ऑलरेडी पोस्टेड हैं, कुछ पेंडिंग हैं। ओके, आज एक नए Goddess को लेके आ रही हूँ और ये है नए goddess diana. ठीक है, ये भी ग्रीक Goddess हैं लेकिन बहुत पावरफुल हैं एंड हेल्प करती हैं इंस्टेंट। ऑल राइट, इनको कैसे प्रे करना है या क्या रिचुअल करोगे आप अपनी Wish के लिए वो बताने जा रही हूँ, ध्यान से सुनिए। सबसे पहली बात, आ, ये जो Goddess हैं इनको आप न्यू मून पे, फुल मून पे, क्रेसेंट मून पे, कभी भी मून के जो भी फेसेस होते हैं उसमें आप प्रे कर सकते हो। तो इसका सिंपल सा मतलब है कि आप किसी भी दिन इनसे प्रे कर सकते हो बैठ करके। ओके, इनको वाइल्ड एनिमल्स के लिए, ट्रीज़ के लिए, प्लांट्स के लिए, तो राइट, इस तरह का Goddess माना जाता है और हमेशा इनके हाथ में तीर कमान रहता है। ठीक है, सो, इसीलिए हम अभी जो भी रिचुअल करेंगे वो इनसे, इनको किस तरह से आप प्रे कर सकते हो वो मैं बताने जा रही हूँ। सिंपल ध्यान रखिए, एक रिबन लेना है आपको। इनके हेयर्स हमेशा रिबन से बंधे हुए होते थे। इनका कोई प्रॉपर पिक्चर कहीं पे भी अवेलेबल नहीं है, एक सिर्फ डिस्क्रिप्शन है जिसके हिसाब से कुछ पिक्चर्स बने हुए हैं, वही पिक्चर आप यहाँ पे भी देख रहे हैं वीडियो में। ठीक है, तो ऐसा ही कुछ इमेजिन आप भी कर सकते हैं इस एनर्जी को। एंड येस, क्योंकि रिबन से कनेक्शन है कुछ ना कुछ, इसलिए बता रही हूँ आपको। रिबन आप लोगे, रिबन के ऊपर, अभी रिबन कौन से कलर का होगा, रिबन किसी भी कलर का हो सकता है, कोई सा भी कलर आप रिबन का ले सकते हो, इवन ब्लैक ले सकते हो, लेकिन ब्लैक में ये है कि ब्लैक के ऊपर किसी भी पेन से लिखोगे तो वो फिर दिखेगा नहीं, राइट। अगर आपको सिक्योर करनी है अपनी चीज़ें कि हाँ हम लिख भी दें और किसी को पता भी ना चले, तो फिर आप ब्लैक यूज़ कर सकते हो, वो अच्छा है। ठीक है, अदरवाइज जो भी कलर का रिबन आपके पास अवेलेबल है वो आपका सैटिन रिबन हो चाहे नॉर्मल रिबन हो, लेकिन वो लेना है। अगर इन केस रिबन अवेलेबल नहीं है तो प्लीज़ आप किसी भी कपड़े का स्ट्रिप काटिए जो रिबन की तरह होना चाहिए। रिबन से कनेक्शन क्या है, ये Goddess हमेशा अपने बालों में रिबन रखते हैं, ओके, ऐसा ही कुछ है। और ये जितनी भी डिवाइन स्पिरिट्स हैं इनकी एनर्जीज इनके बालों में रहती हैं, ओके, इसीलिए हम रिबन का इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी आपको क्या करना है, एक रिबन लेना है, रिबन के ऊपर सबसे पहले आप लिखोगे Diana मैजिक बिगिन नाउ। जो स्विच वर्ड होता है ना, जैसे हम किसी भी डिवाइन एनर्जीज के पीछे मैजिक बिगिन नाउ लगाते हैं और उसको चांट करते हैं तो वो एनर्जी इन्वोक होती है और फिर उनसे आप अपनी रिक्वेस्ट प्रेयर करो तो वो विशेज़ आपके मैनिफेस्ट होती हैं। बस इसीलिए सबसे पहले ऊपर आप Diana मैजिक बिगिन नाउ लिखोगे कैपिटल लेटर में बड़ा बड़ा, ओके। आ, बाकी रिबन्स पे लिख रहे हो तो कौन से कलर का पेन यूज़ करोगे, या तो रेड यूज़ कीजिए नहीं तो ब्लू, ओके। ये यूज़ करके आप वहाँ पे लिखोगे। इसके बाद अपनी रिक्वेस्ट, अपने प्रेयर्स, अपनी विशेज़ आप ऐसे लिखोगे जैसे आप उनको बोल रहे हो, रिक्वेस्ट कर रहे हो, कोई प्रेजेंट पास्ट टेंस नहीं।
ओके सो अपनी जो भी विशेज़ हैं, मैंने दोबारा से बोल रही हूँ, उसको रिक्वेस्ट फॉर्म में लिखो। सपोज मान लो job मैनिफेस्ट करना है तो डायना मैजिक बिगिन नाउ के नीचे आप सिंपल लिखो, डियर Goddess मेरी ये छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मुझे ये पर्टिकुलर job मैनिफेस्ट करनी है, आप मेरी हेल्प करो, ये job मुझे मैनिफेस्ट करके दो, मैनिफेस्ट हो जाए। जैसे भी आपको लिखना अपने शब्दों में लिखिए, बहुत सिंपल से। ओके एंड इसके बाद थैंक यू, ग्रैटिट्यूड डेफिनेटली आपको शो करना है, थैंक यू बोलना है, ठीक है। ये करने के बाद आपको एक संकल्प यहाँ पे लेना है। संकल्प क्या होगा, आप कोशिश कीजिएगा कि किसी एनिमल को, जानवरों को, कुछ भी जानवर कौन से हैं आसपास में, तो जो स्ट्रीट डॉग्स हैं वही अवेलेबल हैं, राइट, या फिर गाय, ठीक है, जो भी पशु पक्षी आपको दिखते हैं उनको कुछ ना कुछ अनाज आप दोगे खाने के लिए जब आपके विशेज़ मैनिफेस्ट हो जाएंगी। तो यहाँ पे जो ऑफरिंग होगी वो आपको इन्हीं एनिमल्स को फीड करने की ऑफरिंग बोलनी है Goddess से जब आप ये लिखोगे। अब इस रिबन पे जो भी आपने अपनी Wish लिखी है, ये रिबन आप अपने घर में अगर कोई पेड़ पौधा है तो उसमें बांध सकते हो, नहीं तो बाहर निकलिए, गार्डन में जाइए, वहाँ पे कोई ऑब्वियसली ट्रीज़ हैं, किसी भी पेड़ में आप, पेड़ के तने में आप इसको बांध सकते हो। इसको बांध के छोड़ देना है, आपने आ जाना है बस, ठीक है। जब आप जाएंगे इसको बांधने के लिए तब रास्ते भर डायना मैजिक बिगिन नाउ बोलते जाइए। बांधने बांधने के वक्त भी डायना मैजिक बिगिन नाउ का स्विच, जो ये स्विच वर्ड है इसको चैंट करेंगे। वापस आते समय भी कोशिश कीजिए वही चैंट करें आप, ओके। एंड यस, ये वन टाइम एक्टिविटी रहेगी, किसी भी दिन सनसेट के बाद, ओके, जब संध्या हो जाए तब आप ये एक्टिविटी करेंगे। अपने घर से आप सारी चीज़ें लिख के लेके जाइए, बाहर जाके आपको सिर्फ बांधना है और कुछ करना नहीं है। बांधते समय आप बेशक से डायना मैजिक बिगिन नाउ के बाद अपना संकल्प ज़रूर बोलेंगे कि आप क्या करने वाले, ऑफरिंग क्या है आपकी। ऑफरिंग में आप सिंपल बोल सकते हो कि मैं स्ट्रीट डॉग्स को फीड करवाऊंगा या करवाऊंगी, या बर्ड्स के लिए मैं दाने रखूंगी या रखूंगा, ठीक है। जो भी आप कर सकते हो एनिमल्स और बर्ड्स के लिए फीडिंग के लिए वो करो, उससे आपको काफ़ी काफ़ी पॉजिटिविटी मिलेगी लाइफ में और हेल्प भी मिलेगी विशेज़ को मैनिफेस्ट करने में। अच्छा, इसको पीरियड्स में करने का या नहीं करने का पीरियड्स के लिए कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, आप कभी भी कर सकते हो इसको, ठीक है। मल्टीपल विशेज़ हैं तो क्या हम कर सकते हैं? मैं यही बोलूँगी कि आप एक Wish के लिए पहले इसको टाई करके आ जाओ वहाँ पे, कुछ ग्यारह दिन का टाइम दो, ग्यारह दिन निकलने दो, ओके। इसके बाद आप दूसरी दूसरा रिबन अपनी दूसरी Wish के लिए ग्यारह दिन के बाद जाके बांधें। आपकी मल्टीपल विशेज़ है तो हर Wish में ग्यारह ग्यारह दिन का गैप दें और फिर अपनी अपना जो रिबन है वो जाके आप हर Wish के लिए बांध सकते हैं, ठीक है। ये कर सकते हैं। इसके बाद यस, आप कोशिश कीजिए कि जो भी एनिमल्स आपके, पशु पक्षियाँ, ओके, अगर कुछ जा, पालतू जानवर हैं वो आपके तरफ आकर्षित होते हैं, आपको देख करके कोई भी जानवर आपके पास आने की कोशिश कर रहा है, आपको कडल करने की कोशिश कर रहा है, तो इसका मतलब है कि यस आपका ऑरा बहुत पॉजिटिव है एंड एनिमल्स, बर्ड्स, ये सब आपके पॉजिटिव ऑरा को देख करके बहुत जल्दी आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, ओके। सो पालतू जानवरों की बात कर रही हूँ मैं, <laughs> जंगली जानवरों की नहीं, ओके। सो पालतू जानवर जितने भी हैं, डोमेस्टिक एनिमल्स हैं, वो सब राइट। इस तरह से बाकी सिंपल सी एक्टिविटी है, वन टाइम एक्टिविटी है, एक Wish के लिए एक ही बारी में करनी है बस, ठीक है। तो अपनी अपनी विशेस के लिए आप लोग ये ज़रूर कर लीजिए एक बारी। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ये करने से तुरंत ही Wish मैनिफेस्ट हो जाएगी, बट हाँ, अगर हमें हमारी विशेज़ में किसी भी डिवाइन एनर्जी की हेल्प मिल रही है तो क्यों ना लें, ओके। हो सकता है कि ये करने से हमें कुछ हेल्प मिले या फिर हमारी Wish, Wish मैनिफेस्ट हो जाए जैसा कि होती है। इतनी डिवाइन पावर्स हैं तो आप लोग एक छोटे से रिचुअल तो कर सकते हैं। इनका जो स्विच वर्ड है डायना मैजिक बिगिन नाउ, उसका चैंट मैं ज़रूर डालूंगी ताकि वो चैंट सुनते हुए नॉर्मल भी आप अपनी विशेज़ के लिए प्रे कर सकते हो इनसे। ज़रूरी तो नहीं है कि हमेशा आप रिबन एक्टिविटी कर सको, तो लाइफ में जब भी छोटे छोटे मोटे छोटे मोटे कोई से भी विशेज़ हों तो आप आराम से बैठ करके डायना मैजिक बिगिन नाउ सुने एंड Goddess Diana से अपने लिए हेल्प मांगे, okay. So that, uh, so that's all and, uh, yeah, thank you so much. God bless you all.